राजधानी शिमला में स्ट्रीट लाइटों का रखरखाव करने वाली कंपनी के खिलाफ नगर निगम सख्त हो गया है। कंपनी द्वारा खराब स्ट्रीट लाइटों को ठीक नहीं किया जा रहा है, जिसके चलते अब कंपनी को नगर निगम ब्लैकलिस्ट करने की तैयारी में है। शुक्रवार को नगर निगम के मेयर सुरेंद्र चौहान की अध्यक्षता में शहर की स्ट्रीट लाइटों की व्यवस्था को लेकर एक बैठक हुई। इसमें बिजली बोर्ड के अधिकारियों से लेकर शहर में स्ट्रीट लाइटों के रखरखाव संभालने वाली कंपनी के पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
हाँ देखिए आज इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के अधिकारी चाहे वो रूरल के थे या अर्बन के थे एक्सन एसडीओ और जेईस भी थे और हमारे कॉरपोरेशन के कमिश्नर और बी एंड आर के एक्शन सभी लोग थे। और इसमें जो आपने जो पूछा कि कितनी लाइटें नहीं लगनी है, हमारा हज़ार लाइटों का एक प्रपोज़ल गया हुआ जिसका वर्क इन प्रोग्रेस है, लगभग 400 या पौने पाँच सौ के करीब हमने पोल खड़े कर दिए हैं। और इसके अलावा कुछ पोल्स में जो पुराने पोल है, एग्जिस्टिंग पोल में, उसमें लाइटें लगनी है। सबसे बड़ा इशू हमारा पिछले हाउस में आया था कि लाइटें ख़राब है, काफ़ी लाइटें ख़राब है, उसको अटेंड नहीं किया जा रहा कंप्लेंट्स को। उसकी कंपनी है जो बिजली बोर्ड ने दो तीन कंपनीज़ को साथ एग्रीमेंट किया हुआ, जिसमें डबल ई एस एल है जो मेंटेनेंस देखती है और एक पोल जो है वो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड खड़ा करता है। इनके दो दो तरह की इश्यूज़ हैं। तो वो एक पोल खड़ा करता है बिजली बोर्ड और जो लाइट को मेंटेनेंस और लगाते हैं वो ई ई एस एल लगाते हैं। ई ई एस एल एक कंपनी है जिसने आगे सबलेटिंग कर रखी है फ्लोरिडा को। फ्लोरिडा कंपनी के साथ हमारी ऑनलाइन मीटिंग हुई आज अभी। इसके साथ ही हमने उनको लाइन पे लिया था, ऑनलाइन उसने अपने अपने इश्यूज़ को एड्रेस किया था, जिससे मैं हम लोग इतने सेटिस्फाई नहीं थे। हमने कहा कि उसका वो शायद इनके साथ ई एस एल के साथ कोई पूरे देश में अलग अलग कंपनीज़ के साथ उनका एग्रीमेंट चला हुआ है, तो वो उसको मिक्सअप कर रहा था इसमें। तो हमने उसको स्ट्रांगली ये कहा कि अगर आप दो तीन दिन में हमारा ये काम करते हो तो ठीक है, नहीं तो हम अपने आपके डायरेक्टर से हम लिख के दे देंगे, आप आपकी कंपनी भी इसमें ब्लैक लिस्ट हो सकती है। तो दूसरा मैं इनको बिल्कुल टाइम बाउंड किया है और इनको, क्योंकि हमारा इशू नहीं है, हमारे पार्ट से कोई इशू नहीं है। ई एस एल का वो खुद इनके जो यहाँ पे मिनिस्टर मनीष है वो आए थे, तो उनकी हमारी तरफ से ना कोई पेमेंट का इशू है ना कुछ और, हमने तो पूरी पेमेंट कर रखी। इनका इशू जो इन्होंने आगे सब लेटिंग कर रखी है, फ्लोरिडा कंपनी है उसके साथ है, अब उसका इशू से हमारा कोई कंसर्न नहीं है। हमने उनको बिल्कुल स्ट्रांगली जो इनका डायरेक्टर है, हमने टेलीफोनिकली उससे भी उनसे भी बात करी और उनको चिट्ठी भी लिख रहे हैं हम कि अगर आप दो तीन दिन में हमारे काम शुरू नहीं करते हो तो हम आपको मिनिस्ट्री में भी लिख के देंगे और आपके जो रेपुटेशन है उसको भी हम या ब्लैक लिस्ट के लिए बोल देंगे कि अगर आप काम नहीं करोगे। और।